Hey guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग बटन की Interfacing देखेंगे अपने Arduino बोर्ड के साथ। तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर देखना होगा कंपोनेंट्स रिक्वायर्ड। तो यहाँ पर हम लोगों को सबसे पहले Arduino Uno बोर्ड की ज़रूरत होगी और इस बोर्ड को प्रोग्राम करने के लिए हम लोगों को एक प्रोग्रामिंग केबल की भी ज़रूरत होगी। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों को एक एलईडी की ज़रूरत है और साथ ही आपको यहाँ पर एक पुश बटन की भी ज़रूरत होगी। अब इन कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए हम लोगों को ब्रेडबोर्ड की ज़रूरत है और कनेक्टिंग वायर्स की आपको यहाँ पर ज़रूरत होगी। और एट लास्ट आप लोगों को यहाँ पर दो रेजिस्टेंस की ज़रूरत होगी, एक आपका यहाँ पर 10 किलो ओम का रेजिस्टेंस होगा और दूसरा आपका 1 किलो ओम का रेजिस्टेंस होगा। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग देख लेते हैं अपने सर्किट डायग्राम को। तो ये आप देख पाएंगे, ये हम लोगों का एक बटन है। बटन की फर्स्ट टर्मिनल को आप लोग यहाँ पर वीसीसी देंगे, मतलब कि आप इसको पॉजिटिव यहाँ पर वोल्टेज देंगे। और इसका जो सेकंड टर्मिनल है, इस टर्मिनल को हम लोग एक 10 किलो ओम के रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट करेंगे और उस रेजिस्टेंस को हम लोग यहाँ से ग्राउंड कर देंगे। और जो आप लोगों के बटन और रेजिस्टेंस के बीच का टर्मिनल होगा, कॉमन टर्मिनल, इसको हम लोग अपने Arduino बोर्ड के एट्थ नंबर पिन से कनेक्ट कर देंगे। और सेकेंडली यहाँ पर हम लोगों की जो नाइन्थ पिन है Arduino बोर्ड की, इसको हम लोग एक एलईडी के साथ कनेक्ट करेंगे और उस एलईडी को आप लोग बेसिकली 1 किलो ओम के रेजिस्टेंस के थ्रू ग्राउंड कर देंगे। तो ये हम लोगों का सर्किट डायग्राम है इस टास्क के लिए। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग देख लेते हैं पिन डिस्क्रिप्शन अपनी एलईडी और पुश बटन का। ये बेसिकली हम लोगों का पुश बटन है, इसमें आप लोगों को चार टर्मिनल्स मिलेंगे और यहाँ पर जो टर्मिनल ए है और टर्मिनल सी है, ये बेसिकली आपस में इंटरनली कनेक्टेड रहते हैं। मतलब कि आपका जो टर्मिनल ए में हम लोग वोल्टेज देंगे वही वोल्टेज आपके सी टर्मिनल में भी मिलेगी। और सिमिलरली यहाँ पर हम लोगों का जो बी टर्मिनल है और जो डी टर्मिनल है, ये भी आपस में यहाँ पर इंटरकनेक्टेड रहते हैं। और जब भी आप लोग इस बटन को प्रेस करते हैं, बेसिकली हम लोगों का जो स्विचिंग होगी वो ए टर्मिनल और बी टर्मिनल के बीच में होती है। मतलब कि अगर आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम लोगों का जो ये सर्किट है वो कंप्लीट हो जाएगा और अगर आप इसको रिलीज रखेंगे तो उस कंडीशन में ये जो सर्किट है वो इनकम्प्लीट रहेगा। और यहाँ पर आप चाहें तो अपने इन टर्मिनल्स को कंटिन्यूटी टेस्ट के थ्रू भी फाइंड आउट कर सकते हैं। और सेकेंडली हम लोगों के पास यहाँ पर ये एलईडी है। एलईडी में बेसिकली आपको यहाँ पर दो टर्मिनल्स मिलती हैं, इसमें एक आपका पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव होगा। तो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पर दो से तीन तरीके हैं। सबसे पहला तरीका यहाँ पर यह है कि आप अपनी जो टर्मिनल है उसकी लेंथ को मेजर करें। यहाँ पर आपकी जो लॉन्गर टर्मिनल होगी वो हमेशा आपका पॉजिटिव रहेगी और जो आपका शॉर्टर टर्मिनल है वो हमेशा नेगेटिव रहेगी। बट इन केस अगर आप लोगों के पास यहाँ पर दोनों टर्मिनल्स इक्वल हैं तो उस केस में आप लोगों ने अपनी एलईडी के इंटरनल स्ट्रक्चर को यहाँ पर देखना होगा। यहाँ पर जो आप लोगों का थिकर पार्ट होगा वो हमेशा आपका नेगेटिव होगा और जो आपका यहाँ पर थिनर पार्ट है ये हमेशा पॉजिटिव होगा। तो नेक्स्ट हम लोग अपनी प्रोग्रामिंग को यहाँ पर देख लेते हैं। सो, प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोगों ने अनसाइंड इंट टाइप का एक वेरिएबल लिया और इसका नाम बेसिकली मैंने यहाँ पर बटन दिया है। तो इस वेरिएबल में बेसिकली हम लोग उस पिन नंबर को स्टोर करेंगे जिस पिन पे आप लोग अपने बटन को कनेक्ट करना चाहते हैं। तो इनिशियली हम लोग यहाँ पर जो बटन है उसको एट्थ नंबर पिन पे कनेक्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर जो वैल्यू है वो एट लिखी है। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने अगेन एक अनसाइंड इंट टाइप का वेरिएबल लिया है और इसका नाम एलईडी है। और यहाँ पर आप उस पिन नंबर को स्टोर करेंगे जिस पिन नंबर पे आप लोग एलईडी को कनेक्ट करना चाहते हैं। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर एलईडी को नाइन्थ पिन से कनेक्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर वैल्यू दे दी नाइन। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने अगेन एक अनसाइंड इंट टाइप का वेरिएबल लिया है जिसका नाम बी स्टेटस रखा है। और ये जो आपका वेरिएबल है ये बेसिकली आपके बटन के स्टेटस को स्टोर करेगा, मतलब कि आपका बटन ऑन है या फिर ऑफ है उस चीज को हम लोगों का ये जो वेरिएबल है स्टोर करेगा। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों के पास वॉइड सेटअप फंक्शन है और ये जो फंक्शन है ये बेसिकली सिर्फ एक बार रन होता है और इस फंक्शन के अंदर हम लोग अपने जो पिन्स हैं इनके मोड को डिफाइन कर रहे हैं। तो आपका जो बटन है वो बेसिकली एक इनपुट डिवाइस है, मतलब कि जो आपका एट्थ नंबर पिन है वो एज अ इनपुट पिन काम करेगा। सिमिलरली हम लोगों का जो एलईडी है वो एक आउटपुट डिवाइस है, तो आपका जो नाइन्थ नंबर पिन है वो एज आउटपुट पिन यहाँ पर यूज होगा। तो यही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर की है। जो हम लोगों का यहाँ पर बटन है वो एट्थ नंबर पिन में कनेक्टेड है, तो एट्थ नंबर पिन को आप लोगों ने यहाँ पर एज इनपुट पिन डिफाइन कर दिया। सिमिलरली आपका जो नाइन्थ नंबर पिन है उसको हम लोगों ने एलईडी नाम दिया है, तो आप लोगों ने यहाँ पर एलईडी को आउटपुट डिफाइन कर दिया। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वॉइड लूप फंक्शन है। तो वॉइड लूप जो है वो बेसिकली एक इनफाइनाइट लूप है, मतलब कि ये इनफाइनाइट टाइम्स के लिए चलता रहेगा। तो इसके अंदर सबसे पहले हम लोग रीड कर रहे हैं अपने बटन के स्टेटस को, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर फंक्शन लिखना है digitalRead और इसके अंदर आपका एक आर्ग्यूमेंट आएगा। ये आर्ग्यूमेंट बेसिकली होता है आपका पिन नंबर जिससे आपका बटन कनेक्टेड है। तो यहाँ पर आप चाहें तो 8 लिख सकते थे और चाहे तो यहाँ पर आप उस वेरिएबल को भी यूज कर सकते हैं जिस वेरिएबल में हमने अपने उस पिन नंबर को स्टोर किया है। तो digitalRead करेंगे आप लोग और जो भी यहाँ से हम लोगों का स्टेटस आएगा उस स्टेटस को हम लोग बी स्टेटस वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आपका बटन ऑन होगा तो उस केस में हम लोगों का यहाँ पर जो बी स्टेटस है उसमें वन स्टोर होगा और अगर आपका यहाँ पर बटन ऑफ कंडीशन में रहता है तो आप लोगों का बी स्टेटस में ज़ीरो स्टोर होगा। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने बी स्टेटस में जो वैल्यू स्टोर हुई है उसके करस्पॉन्डिंग अपने एलईडीज को ऑन या फिर ऑफ करना है। यहाँ पर अगर आपका बी स्टेटस में वैल्यू वन है तो इसका मतलब है कि आपका जो बटन है वो प्रेस्ड होगा। तो उस कंडीशन में हम लोगों ने अपनी एलईडी को ऑन करना है। एलईडी को ऑन करने के लिए आप लोग यहाँ पर digitalRead फंक्शन लिखेंगे और उसके अंदर जो आपके आर्ग्यूमेंट्स हैं उसमें आप एलईडी कॉमा हाई लिखेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो एलईडी की जगह अपना पिन नंबर भी लिख सकते हैं और हाई की जगह चाहें तो आप यहाँ पर वन भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली क्या होगा, अगर आपका पुश बटन ऑन है तो उस कंडीशन में हम लोगों की नाइन्थ नंबर में जो एलईडी कनेक्टेड है वो ऑन हो जाएगी। और इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर एल्स कंडीशन लिखी है। एल्स में यहाँ पर क्या है बेसिकली, अगर आपका बटन जो है वो ऑफ कंडीशन में है तो उस कंडीशन में हम लोगों ने अपनी एलईडी को ऑफ रखना है। तो एलईडी को ऑफ रखने के लिए आप लोगों ने यहाँ पर digitalRead फंक्शन कॉल किया और इस फंक्शन के अंदर जो आपके आर्ग्यूमेंट्स थे उसमें आप लोगों ने अपनी एलईडी को लो कर दिया। सो, बटन को अगर आप लोग प्रेस करेंगे तो उस कंडीशन में हम लोगों का यहाँ पर जो बी स्टेटस है उसमें वैल्यू वन आएगी, उसके करस्पॉन्डिंग जो नाइन्थ नंबर पिन है वहाँ पर आपकी एलईडी ऑन हो जाएगी। और अगर आपकी जो बटन है वो रिलीज कंडीशन में है तो वहाँ पर हम लोगों का बी स्टेटस में वैल्यू ज़ीरो स्टोर होगा और उसके करस्पॉन्डिंग आपकी जो एलईडी है वो ऑफ रहेगी। तो नेक्स्ट हम लोग इसको यहाँ से कंपाइल करते हैं। तो यहाँ पर कंपाइलेशन हम लोगों का हो चुका है। इसके बाद हम लोग इसको अपने हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे। तो प्रोग्राम कर चुके हैं हम लोग अपने Arduino Uno बोर्ड को। यहाँ पर बेसिकली हम लोग एक पुश बटन को यूज़ कर रहे हैं और ये जो बटन है ये हम लोगों का इनपुट यूनिट की तरह यूज़ होगा। और बेसिकली ये जो बटन है ये हम लोगों के Arduino Uno बोर्ड को एक इनपुट सिग्नल देगा और इस बटन को हम लोगों ने एट्थ नंबर पिन से कनेक्ट किया हुआ है। और इसके करस्पॉन्डिंग हम लोग अपने यहाँ पर एक एलईडी को कंट्रोल करेंगे और जो एलईडी है इसको हम लोगों ने नाइन्थ नंबर पिन से कनेक्ट किया हुआ है। तो जैसे ही हम लोग इस पुश बटन को यहाँ से प्रेस करेंगे वैसे ही Arduino Uno बोर्ड को एक सिग्नल मिलेगा और जो प्रोग्राम में हम लोगों ने कंडीशंस लिखी हैं उसके करस्पॉन्डिंग हमको जो आउटपुट है वो एलईडी में मिल जाएगा। तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर, जैसे ही मैं इस बटन को यहाँ पर प्रेस करूँगा तो आप देख पाएंगे हम लोगों की जो एलईडी है वो ऑन हो जाएगी। और जैसे ही हम लोग इसको यहाँ से रिलीज करेंगे वैसे ही हम लोगों की यहाँ पर ये जो एलईडी है वो ऑफ हो जाएगी। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को सीरियल मॉनिटर और उसके करस्पॉन्डिंग जो फंक्शंस हैं उनको बताऊंगा और फाइनली हम लोग जो भी बटन का स्टेटस है उसको अपने सीरियल मॉनिटर पे प्रिंट करके देखेंगे। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।